इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे। तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। सभी मुख्य समाचार जानना आप सभी लोगों के लिए बेहद ही जरूरी है। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी राहुल गांधी और इंडिया गठबंधन के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, हैशटैग जुड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया। दरअसल दोस्तों पहली बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की तरफ से आया है ऐसा बयान सामने निकल के कि यहां पर बीजेपी की नींद उड़ सकती है। जी हां दोस्तों, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी जो यहां पर लगातार अपने बेबाक बयानों को लेकर के जाने जाते हैं और अब उनकी तरफ से एक ऐसा बयान आया है जो कि काफ़ी यहां पर सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। आप लोगों को दोस्तों बताते चलें क्या है पूरा मामला। राजस्थान में यहां पर बीजेपी की परिवर्तन यात्रा में शामिल होने के लिए नितिन गडकरी पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने बयान दिया है कि घोड़ों को नहीं मिल रही है घास और गधे खा रहे हैं च्यवनप्राश, समझने वाले को इशारा ही काफी है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की तरफ से यह बयान सामने निकल के आया है दोस्तों, और उनका यह भी कहना है कि समझने वाले को इशारा ही काफ़ी होता है। अब आप लोग ही बताइएगा कि नितिन गडकरी का इशारा किस और है, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। मोदी जी को इंडिया नाम से आखिर इतनी दिक्कत क्यों है? लालू यादव की तरफ से आया है बड़ा बयान और वहीं संजय सिंह ने भी एक बड़ा दावा किया है। जानेंगे क्या कुछ कहना है संजय सिंह का भी। तो वहीं बताते चलें, एक यहाँ पर ट्वीट आया है जिसमें कहा गया है लालू यादव की तरफ से कि इंडिया अंग्रेजों ने नाम दिया इसलिए बदल दो। तो सुनिए मोदी जी, उस हावड़ा ब्रिज का क्या करोगे जिसे अंग्रेजों ने बनाया है? देश के तिरसठ हजार रेलवे लाइन का क्या करोगे जिसे अंग्रेजों ने बिछाया है? उन उद्योग धंधों व अन्य संस्थानों का क्या करोगे जिसे अंग्रेजों ने बनाया है? उन सड़कों टनल का क्या करोगे जिसे अंग्रेजों ने बनाया था? अगर है दम तो फिर से सब बना करके दिखाओ, वरना ये जनता व देश को मूर्ख बनाना और मुद्दों से ध्यान भटकाना यहाँ पर बंद करो। ये यहाँ पर ट्वीट सामने निकल के आया है। तो वहीं दूसरी तरफ बताते चलें, पूरे मुद्दे पर बोलते हुए आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह बोले कि नोट पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया लिखा है, लगता है तीसरी नोटबंदी होगी। ये यहाँ पर संजय सिंह की तरफ से भी बयान सामने निकल के आया है दोस्तों। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। चीन, अडानी, महंगाई और मणिपुर पर भी हो चर्चा, सोनिया गांधी विशेष सत्र से पहले लिखेंगे पीएम मोदी को चिट्ठी। खबर बताते चलें, सरकार ने अब तक संसद के आगामी विशेष सत्र के मेन एजेंडे का खुलासा नहीं किया है। इस बीच कांग्रेस संसदीय दल की अध्यक्ष सोनिया गांधी जल्द ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखेंगी और उन प्रमुख मुद्दों के बारे में बताएँगी जिन पर पार्टी चर्चा चाहती है। इस बारे में कांग्रेस संसदीय रणनीति समूह की बैठक में फैसला किया गया है। बताते चले, कांग्रेस ने विपक्षी गठबंधन इंडिया गुट के नेताओं को इस फैसले से अवगत कराया है, जिन्होंने तुरंत यहां पर बाद कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के आवास पर गठबंधन के नेताओं की मुलाकात हुई है। कुछ नेताओं ने कहा है कि राज्यसभा में विपक्ष के नेता के रूप में खड़गे को सभी सदनों के नेताओं के हस्ताक्षर के साथ विपक्षी गठबंधन की ओर से लिखना चाहिए, लेकिन कांग्रेस यहां पर चाहती थी कि सोनिया गांधी सभी दलों की ओर से लिखें, जिस पर बाद में अन्य दल यहां पर सहमत हो गए और अब सोनिया गांधी पीएम मोदी को लिखेंगी चिट्ठी। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर आ रही है। एक काफी चौंकाने वाली खबर सामने निकल के आ रही है कि अगर इंडिया नाम भारत ने छोड़ा तो पाकिस्तान इस पर ठोक सकता है दावा। जी हां दोस्तों, क्या कुछ है पूरी खबर बताते चलें। भारत में इंडिया और भारत नाम पर लगातार यहां पर बहस जारी है। माना जा रहा है कि जब से विपक्षी गठबंधन ने अपने गठबंधन का नाम इंडिया रखा है, तब से ही भाजपा की नींद उड़ चुकी है। इसलिए अब वो यहां पर देश का नाम बदलने की ही तैयारी कर रही है, यानी कि जहां जहां भी इंडिया लिखा है वहां पर भारत का उपयोग किया जाएगा। और इसी बात को लेकर के पाकिस्तान की स्थानीय मीडिया रिपोर्टों में कहा गया है कि पाकिस्तान इंडिया नाम पर दावा कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, बताते चले यहाँ पर साउथ एशिया इंडेक्स के एक्स हैंडल से एक किए गए ट्वीट में कहा गया है कि अगर भारत संयुक्त राष्ट्र स्तर पर आधिकारिक तौर पर इसकी मान्यता रद्द कर देता है तो पाकिस्तान इंडिया नाम पर दावा कर सकता है। ये यहाँ पर सोशल मीडिया पर बहस लगातार जारी है इस मुद्दे पर और विपक्षी पार्टियां भी केंद्र की मोदी सरकार पर हमलावर हैं, क्योंकि हमारे संविधान में साफ तौर पर लिखा है कि इंडिया ही भारत है और भारत ही इंडिया है। ये यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट भी पहले ही अपने आदेश में साफ कर चुका है, लेकिन फिर भी यहाँ पर मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए भाजपा की तरफ से ऐसे मुद्दे उछाले जा रहे हैं। आप लोगों की इस खबर पे क्या कुछ राय है दोस्तों, कमेंट बॉक्स में अपनी महत्वपूर्ण राय भी बताइएगा। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। कांग्रेस के नेता राहुल गांधी एक हफ्ते के यूरोप दौरे पर हुए हैं रवाना। जी हां दोस्तों, खबर के मुताबिक कांग्रेस के नेता राहुल गांधी देर रात लगभग एक सप्ताह के यूरोप दौरे पर रवाना हो गए। इस दौरान वो यूरोपीय संघ के वकीलों, छात्रों और भारतीय प्रवासियों के साथ में लगातार बैठकें करेंगे। सूत्रों ने बताया है कि राहुल गांधी 7 सितंबर को ब्रसेल्स में यूरोपीय संघ के वकीलों के एक समूह से मिलेंगे और यहां पर बैठक करेंगे। और वहीं वो 8 सितंबर को पेरिस की एक यूनिवर्सिटी में छात्रों को भी संबोधित करेंगे। ये यहाँ पर विदेशी दौरे के लिए राहुल गांधी रवाना हुए हैं एक हफ्ते के लिए। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं।
भाजपा की जन आशीर्वाद यात्रा पर हुआ है पथराव, लोगों ने किया है यहां पर यात्रा का जबरदस्त विरोध। लगातार मध्य प्रदेश के अंदर भाजपा की मुश्किलें बढ़ती ही जा रही हैं दिन पर दिन। अब तो जनता यहां पर भाजपा के नेताओं के काफिले पर फूल बरसाने की जगह पत्थर बरसा रही है। मध्य प्रदेश के नीमच में यहां पर भाजपा की जन आशीर्वाद यात्रा पर जोरदार पथराव हो गया। बीजेपी के रथ समेत कई गाड़ियां इसमें क्षतिग्रस्त हुई हैं। इसमें पुलिस की भी कई गाड़ियां शामिल रहीं। लोगों का गुस्सा इस कदर यहां पर भाजपा को लेकर के है कि यहां पर देख सकते हैं कि अब भाजपा की रथ यात्रा पर लोग पथराव करने लगे हैं, उनका विरोध कर रहे हैं बीजेपी नेताओं का। इसके साथ ही दोस्तों एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। महाराष्ट्र कांग्रेस भारत जोड़ो यात्रा की वर्षगांठ पर निकालेगी पदयात्रा, सभी जिलों में होंगे कार्यक्रम। खबर बताते चलें आप लोगों को दोस्तों, राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा की पहली वर्षगांठ पर महाराष्ट्र कांग्रेस राज्य के सभी जिलों में पदयात्रा निकालेगी और कार्यक्रमों का आयोजन भी किया जाएगा। प्रदेश के सभी नेता अपने अपने जिलों में पदयात्रा और कार्यक्रमों में हिस्सा लेंगे और उसके बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और भाजपा को जबरदस्त तरीके से घेरेंगे। दरअसल दोस्तों आप लोगों को बताते चले यहाँ पर 7 सितंबर 2022 को राहुल गांधी ने यहाँ पर भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत की थी और उसको अब एक साल पूरा होता हुआ दिख रहा है, जिसके मौके पर कांग्रेस पार्टी इस दिन को यहाँ पर भारत जोड़ो यात्रा की वर्षगांठ के तौर पर मना रही है। और माना जा रहा है कि जल्द ही आने वाले दिनों में यहां पर राहुल गांधी के नेतृत्व में एक और भारत जोड़ो यात्रा यहां पर शुरू कर दी जाएगी कांग्रेस पार्टी की तरफ से, जिसमें इंडिया गठबंधन के तमाम दिग्गज नेता शामिल होते हुए नजर आएंगे। क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा जब से राहुल गांधी ने की है तब से बीजेपी की नींद उड़ सी गई है। लगातार राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी की लोकप्रियता यहां पर बढ़ी है, जिसके बाद यहां पर भारत जोड़ो यात्रा के बाद कांग्रेस पार्टी ने हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक के अंदर अपनी पूर्ण बहुमत की सरकार भी बनाई है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सुप्रीम कोर्ट से किया है अनुरोध, ईडी को किसी तरह की पीड़क कार्रवाई का ना दें आदेश। खबर बताते चलें, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सुप्रीम कोर्ट से अनुरोध किया है कि वह ईडी को उनके खिलाफ किसी तरह की पीड़क कार्रवाई नहीं करने का आदेश दें। सीएम की ओर से ईडी के समन को चुनौती देने वाली याचिका में कहा गया है कि ईडी को पूछताछ के दौरान ही किसी को गिरफ्तार करने का अधिकार है, इसलिए पूछताछ के लिए जारी किए गए समन के मद्देनजर हमेशा गिरफ्तारी का डर बना रहता है। रिट पिटीशन में ईडी की गतिविधि को राजनीतिक कारणों से चुनी हुई सरकार को अस्थिर करने वाली कार्रवाई बताया गया है और कहा गया है कि बदले के तहत यहां पर कार्रवाई की जा रही है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट को रोक लगानी चाहिए इस पूरे मामले में ईडी की कार्रवाई पर। यह यहाँ पर मांग की गई है झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन की तरफ से। दोस्तों, इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।